हेलो बच्चों, बेटा आज मैं आपको इस वीडियो में बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ बताने वाली हूँ जो आपको एग्ज़ाम में पूछी ही जाती हैं, जैसे कि अनुपात A one upon A two B one upon B two C one upon C two की तुलना करके हम क्या करेंगे, ये चेक करेंगे दी हुई समीकरण क्या प्रतिच्छेद करती हैं, क्या आपस में समांतर हैं या संपाती हैं या संगत हैं या असंगत हैं। ठीक है, इसके लिए तीन कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन ये है कि A one upon A two is not equal to B one upon B two, यानी कि A one upon A two की वैल्यू मैं निकालती हूँ और B one upon B two की वैल्यू भी निकालती हूँ। अगर वो दोनों आपस में बराबर नहीं आती हैं तो मैं क्या कहूँगी, कौन सी रेखाएँ हैं वो? वो प्रतिच्छेद करती रेखाएँ हैं, केवल उनका एक ही हल है और उनको हम कहते हैं संगत। दूसरी कंडीशन ये है कि अगर मैंने A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two की वैल्यू निकाल कर देखी, अगर वो तीनों बराबर आती हैं तो उनको हम क्या कहते हैं, उनको कहते हैं संपाती रेखाएँ हैं ये, उनके अनेक हल हैं और वो क्या है, आपस में संगत हैं। ठीक, तीसरी कंडीशन है कि अगर A one upon A two, B one upon B two की वैल्यू बराबर आती है लेकिन C one upon C two की वैल्यू बराबर नहीं आती है, तब हम उसको कहते हैं कि वो समांतर रेखाएँ हैं और उनका कोई भी हल नहीं है, उनको हम बोलते हैं असंगत। ठीक है, तो चलिए इसको मैंने समझाया है दो एग्जाम्पल लेकर, एग्जाम्पल की हेल्प से आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, देखिए पहले क्वेश्चन में का, क्या कहा जा रहा है। पहले क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि two x minus three y minus eight equal to zero, four x minus six y minus nine equal to zero. ठीक है, तो मैंने यहाँ पे फर्स्ट एग्जाम्पल जो लिया है उसमें मैंने क्या चेक किया, पहले मैंने A one upon A two निकाल कर देखा तो ए वन की ए वन मेरा क्या होता है, एक्स के साथ जो भी लिखा है वो मेरा ए वन है और नीचे वाली इक्वेशन में एक्स के साथ जो लिखा है वो मेरा ए टू है। तो मैंने ए वन यानी कि टू अपॉन फोर जब इसको कैंसिल किया तो कितना आया वन अपॉन टू। ऐसे ही मैंने ये लिया, बी वन ये है मेरा और बी टू मेरा ये है। ठीक है, तो बी वन यानी कि minus three upon minus six जब कैंसिल किया तो कितना आया वन अपॉन टू। ऐसे ही मैंने C one upon C two लिया तो सी वन की जगह पर क्या है माइनस एट और सी टू की जगह पर क्या है माइनस का नाइन। जब मैंने ये लिखा तो देखो A one upon A two की वैल्यू तो और B one upon B two की वैल्यू बराबर आई है, देखो ये दोनों बराबर आ रही हैं, लेकिन C one upon C two की वैल्यू बराबर नहीं आई। इसका मतलब ये हुआ कि कौन सी रेखाएं हैं, ये समांतर रेखाएं हैं और इनका कोई भी हल नहीं है और इनको हम ये भी कहते हैं क्या वो क्या है, असंगत हैं। ठीक है, ऐसे ही हमारा सेकंड क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन में मैंने यही लिया है, इसमें भी मैंने A one upon A two निकाला, एक्स के साथ यहाँ पे कुछ नहीं लिखा, इसका मतलब यहाँ पर वन है, वन और नीचे ए एक्स के साथ जो भी है वो क्या है मेरा ए टू है, तो ए वन अपॉन थ्री हो गया। यहाँ पे देखिए बी वन की जगह पर माइनस टू है और बी टू की जगह पर फोर है, तो two up minus two upon four जब कैंसिल किया तो माइनस वन अपॉन टू आया। तो देखो बेटा यहाँ पर क्या है आपका वन अपॉन टू। तो बेटा यहाँ पर देखिए, यहाँ पे लिखा है आपका one upon A one upon A two बराबर नहीं आया B one upon B two के। तो मुझे C one upon C two की ज़रूरत ही नहीं है निकालने की, क्योंकि मेरे फ़र्स्ट टू ही बराबर नहीं आए। इसका मतलब ये कौन सी रेखाएँ हो गई? ये प्रतिच्छेद करती रेखाएँ हैं। इनमें सिर्फ़ एक ही हल है और इनको हम बोलेंगे संगत। ठीक है? तो बेटा आपसे डायरेक्टली एग्ज़ाम में ये पूछ लिया जाता है कि आपको दो इक्वेशंस दे देंगे, दो आपको समीकरण दे देंगे और आपसे पूछेंगे क्या ये समीकरण संपाती हैं या समांतर हैं या प्रतिच्छेद करती रेखाएँ हैं। तो आपको जब भी इनको, इसको चेक करना होगा तो सबसे पहले आपको A one upon A two B one upon B two और C one upon C two निकालना होगा। उससे आप इजीली आप कर सक, कर पाओगे और ये वाली कंडीशन ज़रूर याद कर लीजिएगा, ठीक है? अच्छा नेक्स्ट आपका ये है, आपसे डायरेक्टली भी ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ये संगत है या असंगत है, तब भी आप क्या करोगे? A one upon A two B one upon B two निकालोगे C one upon C two निकालोगे और आप इक्वेशंस को देखकर बता दोगे क्या वो क्या वो कि वो संगत हैं या असंगत हैं। तो I hope बच्चों आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा तीनों चीज़ें ये वाली। इन कंडीशंस को कई बार आप प्रैक्टिस करिए एन से क्वेश्चंस ले लेकर सॉल्व करिए और ये चेक करिए क्या वो इक्वेशन संगत हैं या असंगत हैं। ठीक है? प्रतिच्छेद करती रेखाएँ हैं या संपाती रेखाएँ हैं या समांतर रेखाएँ हैं। तो ऑल द बेस्ट बच्चों और क्वेश्चंस करिएगा, प्रैक्टिस करिएगा, कोई दिक्कत होती है तो मुझे बताइएगा। Thank you so much.